सो एग जैस वलकॉम बैक मैं नीव वीड़ो गैस कैसे हो आप लोग आई होब कि आप लोग बढ़ियांगे आगे भी बढ़िया रहे नहाँ आज हम फिर से खेलने जारें जी डिये 5 और आज हम फिर से एक मेगा रम चैलेंज को कंप्लेट करने जारें जिस चैलेंज में काफी सारी कार है गाड़ी है मोटर साइकल है हेलिकॉप्टर है तो इस चलेंज को कम्प्लेट करने में काफी मज़ा आएगा इस चलेंज में मोटू पतलू डॉक्टर जटका चिंगम सर घसीता राम डॉन दा जॉन तो चली इस चलेंज को स्टार्ट करते हैं एंड पहले चलेंज को complete करने जारा है मोटू तो देखते हैं मोटू इस challenge को complete पूरा end तक कर पाता है ये नहीं कर पाता है और जो भी इस challenge को complete करेगा उसे काफी बढ़ी इनाम दिया जाएगा तो देखते हैं क्या होता है गाइस मोटू के साथ मोटू निकल चुका है अपने कार में बैट का challenge के लिए और यहां से नीचे जाना है साथ से हाँ नीचे जाना है तो मोटू अराम से जा और ये जिस कार में मोटू बैट है ये बुगार्टी कार है गाइस जो की काफी speed में चल रही है तो देखते है क्या होता है मोटू के साथ और यहां से जम्प लगाना है और जम्प लगा भी दिया ओ भाई टकरा आगया यार बच के जा मोटू अराम से जा बच बच के इन पंकों से तो देखते हैं गाज मोटू जीत पाता है ये challenge या नहीं जीत पाता है यहां से और पंके आगये फिर से बच के जा मोटू पंकों से बच जा और पंके खतम अब यहां से जाना है सीधा उसके बाद घूम जाना है और उसके बाद ये बुगाटी कार का challenge complete हो जाएगा और थोड़ा सा बचाई और ये complete हो भी गया अब गाईज आगे का challenge है हेलिकॉप्टर का काफी सारी हेलिकॉप्टर रखी हुई है आगे आप लोग देख सकते हो तो इस से challenge complete करना है और यहां पे मोटू हेलिकॉप्टर बैट ने जार है और बैट भी चुका है कितनी सारी हेलिकॉप्टर आप लोग देख सकते हो गाईज और ये रास्ता तो मुस्किल है ये गाइज टायरों के बीच ओ बीच निकालना है ये बड़े बड़े टायर है इनके बीच ओ बीच हेलिकॉप्टर को निकालना है जो की काफी मुस्किल है तो देखते हैं मोटू ये वाला चैलन्ज कमप्लेट कर पाते हैं ने कर पाते हैं मोटू आराम से बच बच के जा नहीं तो हेलिकॉप्टर टायर में टकराई बलाश्ट कर जा ये हेलिकॉप्टर और ये कमप्लेट कर दिया और यहां से फुर से घूम के टायरों के अंदर से है मोटू अराम से अराम से बच बच के जा धीरे धीरे इजा अराम से देखते हैं यह कंप्लेट कर पाता है मोटू या नहीं और थोड़ा सा बचा है जो मोटू कंप्लेट कर देगा मुझे लग रहा है और दो तिन टायर और यह लास्ट टायर और पार कर दिया इतनी आसानी स मोटو ने इस चैलेंज को पार कर दिया गाईज आप लोग देख सकते हो अब हेलिकॉप्टर को लेंड भी करा दिया अब आगे का चैलेंज देखते हैं गाईज यहाँ पर आप लोग देखते हैं तो काफी सारी मोटर साइकल है तो आगे का चैलेंज मोटर साइकल से कंप्लेट करना है मोटर साइकल में बैटने जा रहे मोटो और बैट भी चुका है और आगे जाना है इस मोटर साइकल से और ये चैलेंज काफी आसान है गाइज मोटर साइकल ले जाना है और ये पंके नाच रहे बस इनसे बचना है जो की काफी आसान है मोटू तो आसानी से बच जाएगा और बच भी गया और पंके आगए और इनसे बचना है मोटू आराम से जा और बच बच के जा और खाइज देख सकतो मोटू कितनी स्पीड में बाइट चला रहा है मोटू को थोड़ा से भी डर नहीं लग रहा है और यहां आ गया चल मोटू यहां से घूम जा ओ मोटू क्या किया यार पानी में आ गया नीचे आ गया गाइस आप लोग देख सो तो पानी में आ चुका है मोटू और चैलेंज को हार चुका है अब चैलेंज को कम्प्लेट करने जार है पतलू तो देखते हैं पतलू इस चैलेंज को कम्प्लेट पूरे एंड तक कर पाते है ये ने कर पाते है और वाइट कलर की बुगार्टी में बैठा हुआ है पतलू आप लोग देख सकते हैं तो कितनी अच्छी ये बुगार्टी लग रही है और चैलेंज के लिए निकल चुका है पतलू भी अब देखते हैं पतलू के साथ क्या होता है यहां से नीचे जाना है पतलू को तो दीरे दीरे ही जाना होगा नहीं तो यहां पे गाड़ी पलट भी सकती है तो बचबच के आराम से पतलू जा नीचे और झा भी रहा है गाई अब लोग देख सकता हूँ और यहां से एक जंप लगाना है और यह जंप लगा भी दिया और रैंप में टकरा गया चल दीरे से टकरा है पतलू निकल जा अराम से और ये पंके नाच रहे दो चार पंके हैं इनसे बचके निकलना है ये तो आसानी से पतलू पार कर देखा गाईज कितने दीरे दीर ये पंके नाच रहें ये तो पार करी देगा पतलू और ये लाश्ट पंका पार कर दिया चलो complete कर दिया अब थोड़ा सा challenge और यह बागी है और यहां से जंप लगा दिया यहां से घूमना है उसके बाद यह बोगाटी गार का challenge हो जागा complete और complete हो भी गया अब आगे का challenge हेलिकॉप्टर का जो की काफी मुस्किल है मोटू ने तो पार कर दिया था अब देखते हैं पतलू पार कर पाता है यह challenge या नहीं हेलिकॉप्टर ने बैठ चुका है पतलू और यहां से जाना है उसे सीधा टायरों के बीच ओ बीच ले जाना हेलिकॉप्टर को तो जा पतलू अराम से जा अब देखते हैं पतलू पार कर पाते हैं और पतलू अराम से ही पार कर रहा है अगर ऐसे पार किया तो यह challenge भी पतलू complete कर देखते हैं क्या होता है पतलू के साथ कुछ भी हो सकता है और यहां से पार कर दिया चल पतलू फिर से घूम जा और फिर से घूम के फिर से टायरों के अंदर से जाना है और ये टार फिट से आ गए और बच बच के निकल जैसे पहले पार किया था वैसे ही करते आसानी से और मुझे लगता है पतलू पार कर देगा गाइस क्यूंकि उतना मुस्किल नहीं है धीरे धीरे ही ले जा रहा है हेलिकॉप्टर अपना पतलू और ये बैटने जा रहा है पतलू और मोटर साइकल पर बैट भी चुका है अब आगे का चैलेंज इस से कंप्लेट करें है मोटर साइकल से और ये पंके नाच रहा है बस इन से बचना है पतलू को तो पतलू आराम से जा बच बच के असानी से पार कर देगा पतलू ये चैलेंज औ याइर कितनी तेजी में जारा मोटू यही पे गिरा था सिदा पानी में लेके चला गया था बाइक घीरे धीरे जा और यहाश पंखरा पार कर दिया भरेक लगा लिया चेलो गजा ले पत्लु ने ब्रेक लगा लिया बच गया अब यहां से आगे का challenge है गाई जनाओ का तो नाओ में बैठने जार है पतलू बैठ भी चुका है और गाई जनाओ का challenge आप देख सकते हो काफी मुस्किल है इसमें यह पंक्रे नाच रहे हैं इन से बचना है ओ पतलू बच बच के जा नहीं तो नाओ खराब हो जाएगी टकर मार द बचके निकल जा पतलू कैसे भी करके बचके निकल जा और यह बच गया और चार पांच पंखे बचे हुए और आगे देखते हैं आगे दो पंखे बस हैं बस इनको पार करते हैं और यह लाश पंखा पार कर दिया चलो गाइज ना वाला चैलेंज भी पतलू ने पार कर दिया अब आगे का चैलेंज देख लेते हैं और आगे का चैलेंज बड़ी बड़ी ट्रक का यहाँ पर देख सकते हूँ यह बड़ी बड़ी चक्के वाले ट्रक है मौसन ट्रक लग रहे हैं तो इसमें बैट ने जार है पतलू और बैट भी चुगा है आप लोग देख सकते हो अब यहां से आगे का चलेंज कंपलेट करने है यह मौसन ट्रक से और उपर जाना है तो यह तो आसानी है पतलू तो आसानी से यह पार कर देगा और यह जंप करा भी दिया अब चल पतलू यहां से फिर से उपर जाना है और फिर से पतलू उपर जा र लग रहा है यह तो आसान है इसमें मुस्किल थोड़ा सा भी नहीं सिर्फ ऊपर जाने है मौसन ट्रक को लेकर और यह रैंप आ गया और यह पार कर दिया और गाज यह मौसन ट्रक का भी चैलेंज हो चुका है खतम फटलू कूद गया हो यार मौसन ट्रक को नीचे जंप करा द वाला मोटर साइकल है तो इससे देखते हैं गाज पतलू चैलेंज कंप्लेट कर पाते हैं यह कर पाता है और मोटर साइकल में बैठ चुका है यहां से जाना है उसे आगे और गाइस यह तो आसानी है गाज सिर्फ उपर जाना है और उपर जाकर इस चैलेंज को कंप्लेट क कर पाता है यह नहीं कर पाता है मुझे तो लग रहे कम्प्लेट कर देंगा गाइस को इसकी आसानी चैलेंज और यहांसे फिर से उपपर जाना कितना उपर जाना है एक चल पत्लू जाराम से जा और यह मोटर साइकल गाइस चला रहे इस आप लोग देख सकते हो और पतलू जा धीरे धीरे मत जा थोड़ा स्पीड में जा जल्दी कर और भाई साब ये फ्रीस का बोड़ा आ चुका है इस आप लोग देख सकते हो और ये चैलन्ज हो चुका है फ्रीस तो इस चैलन्ज का बिनर बन चुका है पतलू तो अब पतलू को दिया जाएगा इनाम